हेलो फ्रेंड, गुड मॉर्निंग। सभी कैसे हो? आई होप सभी अच्छे हो, मौज में हो। सभी को गुड मॉर्निंग, सुप्रभात, राधे राधे, कृष्णा कृष्णा। चलो फटाफट से क्लास को ज्वाइन करो। आज का करंट अपन स्टार्ट करते हैं। आज दिनांक है 20 जनवरी 2024, ठीक है। चलो तो देखो क्वेश्चन नंबर वन की अपन बात करते हैं। कल के क्वेश्चन का अपन रिवीजन कर लेते हैं 19 जनवरी का। हाल ही में भारतीय सेना द्वारा कौन सा ऑपरेशन है वो प्रारंभ किया गया? तो भारतीय सेना के द्वारा ऑपरेशन सर्वशक्ति है वो प्रारंभ किया गया, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन अपन देखते हैं। हाल ही में वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम की मीटिंग कौन से शहर में प्रारंभ हुई? तो वो शहर था दावोस। आपका ऑप्शन ए है वो करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन अपन देखते हैं कि हाल ही में विश्व प्रसिद्ध कौन सी यात्रा को ओडिशा में शुरू किया गया है? तो वो यात्रा है धनु यात्रा, ठीक है। इस यात्रा को प्रारंभ किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन अपन देखते हैं कि हाल ही में ग्वाटेमाला के नए राष्ट्रपति है वो कौन बने हैं? आपका ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा, बर्नार्डो एरेवलो, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हाल ही में सक्सेशन सीरीज ने सर्वश्रेष्ठ सीरीज का कौन सा पुरस्कार जीता है? तो वो जीता है पिचहत्तरवां एमी अवार्ड 2024। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हाल ही में vice admiral A N Pramod द्वारा किसका पदभार ग्रहण किया गया? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका नौसेना संचालक महानिदेशक का आपका ऑप्शन सी है वो करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन अपन देखते हैं। हाल ही में नागपुर में कौन से मेले का आयोजन हो रहा है? तो नागपुर में तेरहवां दिव्य कला मेला है उसका आयोजन किया जा रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन अपन देखते हैं। हाल ही में एक उर्दू गायक का निधन हुआ है, वह कौन है? तो देखो उनका नाम है मुनव्वर राना, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन अपन देखते हैं। हाल ही में केरल सरकार द्वारा एंटीबायोटिक दवाओं के दुरुपयोग को नियंत्रित करने के लिए कौन सा ऑपरेशन शुरू किया है? तो ऑपरेशन अमृत है वो शुरू किया है। आपका ऑप्शन बी है वो करेक्ट हो जाएगा। ये तो अपना था कल का करंट, उसका अपन ने रिवीजन कर लिया है। अब चलते हैं अपन आज के करंट की तरफ। आज का क्वेश्चन नंबर वन चलो देखते हैं। आज का क्वेश्चन नंबर वन है कि हाल ही में कौन सी यूनिवर्सिटी के वैज्ञानिकों ने निपाह वायरस के टीके का पहला मानव परीक्षण किया है? जैसे कि मैंने आपको बताया था कि केरल में निपाह वायरस के लक्षण मिले हैं, सबसे पहला केस केरल में मिला है। तो देखो अभी उसकी वैक्सीन आ चुकी है और वो जो परीक्षण है वो पहला परीक्षण किया गया है मानव पर, यानी मनुष्य पर पहला परीक्षण इसका किया गया है इस टीके का। तो यानी कि वो कौन सी यूनिवर्सिटी है जिसके द्वारा ये परीक्षण है किया गया है, यानी जिसने निपाह वायरस का जो टीका है वो खोजा है। तो देखो आपका ऑप्शन है Harvard university, Oxford university, Cambridge university या स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी। तो करेक्ट आंसर आपका ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी, ऑप्शन बी है वो करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलो अब अपन इसके बारे में पढ़ लेते हैं। यह है निपाह वायरस का टीका, ठीक है।
यूनिवर्सिटी की अगर बात करें तो ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी है। अगर वायरस टीके की बात करें तो निपाह वायरस के लिए है, और अगर परीक्षण की बात करें तो पहला मानव परीक्षण है। और वैक्सीन का नाम की बात करें तो चाडऑक्स वन निपाह बी इसका पूरा नाम है। और वैक्सीन समूह के नेतृत्व में अगर एज की बात की जाए कि कितने से कितने एज तक के व्यक्तियों पर यह परीक्षण किया गया है, तो 18 से लेकर 55 वर्ष की आयु के इक्यावन व्यक्तियों में ये परीक्षण किया गया है। यानी 18 से लेकर 22 तक के एज के जो इक्यावन व्यक्ति थे वो वहाँ मौजूद हुए थे जिनमें ये परीक्षण किया गया है। अब अपन निपाह वायरस के बारे में थोड़ा सा पढ़ लेते हैं कि ये कैसे होता है, क्या चीज़ है। तो देखो, इससे पिचहत्तर प्रतिशत जो मृत्यु मृत्यु दर की बात करें तो घातक बीमारी पिचहत्तर परसेंट तक इससे मृत्यु हो सकती है। पचहत्तर परसेंट मृत्यु दर वाली घातक बीमारी है निपाह वायरस। और इसके बारे में नेक्स्ट देखें कि फैली कहाँ है, सिंगापुर, मलेशिया, बांग्लादेश और भारत जैसे कई ऐसे एशियाई देश हैं जहाँ पर ये बीमारी है फैली हुई है। और भारत में पहला केस केरल में है। और भारत में पहला मरीज सितंबर 2023 में कहाँ, केरल में आया था, 2023 में आया था। शायद ये दिसंबर के लगभग, सितंबर दिसंबर, हाँ सितंबर के बाद के मामले हैं, सितंबर को लगभग आया था 2023 में। चलो तो अब अपन नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो अपना क्या है, राज्य की स्टार्टअप रैंकिंग 2023 में सर्वश्रेष्ठ राज्य कौन सा है? <clears throat> अगर सर्वश्रेष्ठ राज्य की बात करें कौन सी स्टार्टअप रैंकिंग 2023 में, तो देखो केरल, कर्नाटक, गुजरात, आपका ऑप्शन डी है वो करेक्ट हो जाएगा, उपरोक्त सभी, यानी ये तीनों ही जो राज्य हैं इसमें शामिल है स्टार्टअप रैंकिंग 2023 में सर्वश्रेष्ठ राज्य के रूप में सामने आए हैं। चलो तो अब इसके बारे में और पढ़ लेते हैं कि गुजरात, केरल और कर्नाटक राज्यों को स्टार्टअप रैंकिंग में सबसे बेहतर है वो प्रदर्शन करने के लिए अवार्ड प्रदान किया गया है। और रिपोर्ट जारी करता की अगर बात करें कि किसने है ये रिपोर्ट जारी की है, तो वो उद्योग संवर्धन और आंतरिक व्यापार विभाग के द्वारा ये रिपोर्ट है वो जारी की गई है, ठीक है। और शामिल की बात की जाए किस किस को शामिल किया गया है, सभी राज्य और सभी केंद्र शासित प्रदेश को इस रिपोर्ट में शामिल किया गया है। तो इनमें से ये तीन राज्य हैं वो सामने आए हैं, यानी इन तीनों राज्यों को है अवार्ड दिया गया है। अगर उद्देश्य की अपन बात करें तो राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों को उनके स्टार्टअप पारिस्थितिक तंत्र का विकसित करना इसका मुख्य उद्देश्य है। नेक्स्ट अपन देखते हैं शीर्ष प्रदर्शन करने वाले राज्य। तो देखो पंजाब है, राजस्थान है, तेलंगाना, उड़ीसा और महाराष्ट्र, ये शीर्ष प्रदर्शित करने वाले राज्य हैं। और नेतृत्व प्रदर्शन करने वाले अगर राज्यों की अपन बात करें तो उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, मध्य प्रदेश, असम और आंध्र प्रदेश है। और नेक्स्ट अपन बात करते हैं महत्वाकांक्षी प्रदर्शन करने वाले जो राज्य है वो, तो दो राज्य है, बिहार व हरियाणा, ठीक है। अब अपन नेक्स्ट अपन देखते हैं कि उभरते स्टार्टअप पारिस्थितिक तंत्र विकसित करने वाले राज्य की अपन बात कर लेते हैं, जो अभी उभर रहा है स्टार्टअप, तो वो है छत्तीसगढ़, दिल्ली और जम्मू कश्मीर, ठीक है। अब रैंकिंग की बात कर लेते हैं। रैंकिंग में देखो global fire power military ranking में भारत चौथे स्थान पर है, यानी कौन सा, यानी भारत के बारे में अपन देख रहे हैं कि अभी भारत है <coughs> अभी जो भारत है वो किस किस में फर्स्ट पे है या सेकंड, कौन सा भी जो स्थान है उसके बारे में अपन देख लेते हैं। Global fire power military ranking में अगर बात करें तो भारत चौथे स्थान पर है और हेनले पासपोर्ट रैंकिंग में भारत की रैंकिंग है वो अस्सीवीं रैंकिंग आई है, अभी ये हाल ही के आंकड़े हैं। और स्वच्छ शहरों की रैंकिंग में बात करें तो इंदौर व सूरत सबसे अच्छे शहर हैं, लेकिन अब इन शहरों का अभी रिकॉर्ड टूटने वाला है। कौन तोड़ेगा? अयोध्या तोड़ेगा, जो स्वच्छ शहरों में आगे सामने आने वाला है। और महिलाओं के लिए सर्वोत्तम शहर की बात करें तो चेन्नई है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन अपन देखते हैं, हाल ही में जम्मू व कश्मीर के किस स्टेडियम का नाम बदलकर है वो विपिन रावत स्टेडियम है रख दिया गया है। देखो इनमें से कोई एक स्टेडियम है जिनका नाम अभी क्या किया गया है, विपिन रावत स्टेडियम किया गया है। और विपिन रावत जो है ये कौन है इसके बारे में आपको पूरा आगे बताया जाएगा। इनकी हेलीकॉप्टर के दौरान दुर्घटना में इनकी मौत हो गई थी, तो इनके नाम पर फिर इनका नाम है वो क्या रखा गया है, विपिन रावत स्टेडियम नाम रखा गया। तो स्टेडियम कौन सा है वो, ऑप्शन है आपका Baramulla stadium, Wankhede stadium, Eden Garden stadium, M M Chidambaram stadium. तो अगर करेक्ट आंसर की अपन बात करें तो करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन ए बारामूला स्टेडियम, ठीक है। बारामूला स्टेडियम है, इसका नाम विपिन रावत स्टेडियम कर दिया गया है। अब अपन बात कर लेते हैं वानखेड़ा स्टेडियम। देखो वानखेड़ा स्टेडियम के बारे में कुछ दिनों पहले, शायद 2023 की बात है, उस टाइम सचिन तेंदुलकर की प्रतिमा का यहाँ अनावरण किया गया था। सचिन तेंदुलकर, ठीक है, इनकी प्रतिमा का अनावरण किया गया था। और ये प्रतिमा कितनी फीट ऊंची थी, 22 फीट ऊंची थी, ठीक है, 22 फीट ऊंची प्रतिमा का अनावरण किया गया। और देखो अब अपन देखते हैं बारामूला स्टेडियम के बारे में। ये है बारामूला स्टेडियम जिसका अभी वापस से क्या किया गया, उद्घाटन किया गया है नाम चेंज करने के बाद। और देखो जम्मू कश्मीर के उपराज्यपाल है कौन, मनोज सिन्हा। इससे आपका एक चीज और तैयार होती है कि जम्मू कश्मीर के अगर उपराज्यपाल का आपको नहीं पता है तो वर्तमान में कौन है, मनोज सिन्हा है, ठीक है। उन्होंने उत्तरी कश्मीर के बारामूला में जनरल विपिन रावत स्टेडियम का उद्घाटन किया है। अब देखो ये जनरल विपिन रावत है, ये कौन है?
ये विभिन्न पदों पर उत्तरी कश्मीर में सेवाएं प्रदान कर चुके हैं। जनरल से आपको पता लग रहा है ये कोई सेना अधिकारी ही है, ठीक है। तो ये कश्मीर में जो सेवाएं हैं वो प्रदान कर चुके हैं। और देखो एक घटना हुई थी दिसंबर 2021 में, ठीक है। उसमें क्या हुआ था कि ये जो विपिन रावत है वो उनकी पत्नी का तमिलनाडु के, यानी उनकी पत्नी और ये दोनों है ना हेलीकॉप्टर के माध्यम से कहाँ जा रहे थे, तमिलनाडु में क्या हुआ था, वहाँ एक दुर्घटना हो गई थी कुन्नूर में, एक हेलीकॉप्टर दुर्घटना में इनका निधन हो गया, ठीक है। वो कहीं जा रहे थे तो क्या हुआ, तमिलनाडु के कुन्नूर जिले में, सॉरी कुन्नूर में, वहां पर दुर्घटनाग्रस्त हो गया था हेलीकॉप्टर। उसके बाद है ये नहीं रहे। अब अपन देखते हैं नाम परिवर्तन की कि किसका किसका नाम चेंज किया गया। जब नाम परिवर्तन का नाम ही आया है तो देखो फिरोजाबाद का नाम है वो चंद्रनगर कर दिया गया है। अयोध्या एयरपोर्ट का नाम क्या रखा गया है, महर्षि वाल्मीकि हवाई अड्डा। और मुगल गार्डन का नाम अमृत उद्यान रखा गया है। और अयोध्या रेलवे स्टेशन का नाम अयोध्या धाम जंक्शन कर दिया गया है। और पंजोखरा गांव है हरियाणा में, उसका पंजोखरा साहिब किया गया है। और देखो एक और है अल मिनहाद, जो संयुक्त अरब अमीरात में, इसका हिंद शहर है वो नाम कर दिया गया है संयुक्त अरब अमीरात में। अब आप ये सोच रहे होंगे कि वहाँ संयुक्त अरब अमीरात में हिंद शहर नाम कैसे कर दिया, ये तो अजीब ही बात हो गई। जम्मू और कश्मीर के बारे में देख लेते हैं अब। ये जम्मू और कश्मीर का मैप है, ठीक है। यहाँ तो लद्दाख है, यहाँ है जम्मू एंड कश्मीर, ठीक है। अब देखो केंद्र शासित प्रदेश की अगर बात करें तो 31 अक्टूबर 2019 में ये केंद्र शासित प्रदेश बना था और राजधानी इसकी श्रीनगर और जम्मू है। और अगर इसकी शीतकालीन राजधानी की बात की जाए तो धर्मशाला है। और उपराज्यपाल अगर देखें तो मनोज सिन्हा है। और देखो पीएम विश्वकर्मा योजना लागू करने वाला पहला केंद्र शासित प्रदेश है कौन, जम्मू और कश्मीर। कौन सी योजना, पीएम विश्वकर्मा योजना, ठीक है। और Gyanodaya express college on wheels कार्यक्रम शुरू करने वाला भी केंद्र शासित प्रदेश है, ठीक है। ये चीज भी आप ध्यान रखना। नेक्स्ट अपन देखते हैं कि विंग्स इंडिया 2024 की शुरुआत कहाँ से हुई है। तो आपका ऑप्शन है हैदराबाद, जयपुर, दिल्ली और चेन्नई। तो करेक्ट आंसर इसका क्या होगा, विंग्स इंडिया 2024। तो इसकी शुरुआत आपकी हुई है हैदराबाद से, आपका ऑप्शन ए है वो करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलो अब इसके बारे में देख लेते हैं अपन। देखो यह एशिया का अब तक का सबसे बड़ा विमान कार्यक्रम है और विंग्स इंडिया हैदराबाद के बेगमपेट हवाई अड्डे से शुरू किया गया है। अब देखो विमान से तो आपको पता लग गया हो हवाई जहाज के बारे में कुछ होगा, ठीक है। तो हवाई अड्डे से है ये, बेगमपेट हवाई अड्डे से शुरू किया गया है इस कार्यक्रम को। और देखो इसका उद्घाटन किसके द्वारा किया गया है, केंद्रीय नागरिक उड्डयन मंत्री कौन है? ज्योतिरादित्य, इनके द्वारा इसका उद्घाटन किया गया है। अगर अपन उद्देश्य की बात करें, उद्देश्य सहयोग व नवाचार को बढ़ावा देना इसका उद्देश्य है। और देखो थीम है इसकी 2024 के भी थीम रखी गई है, अमृत काल में भारत को विश्व के साथ जोड़ना, ठीक है, ये इसकी थीम है। और नेक्स्ट अपन देखते हैं आयोजन की बात। तो ये आयोजन कब तक होगा? 21 जनवरी तक इसका आयोजन चलेगा, यानी कल तक है इसका आयोजन चलेगा। 100 से अधिक देशों के 5000 व्यापार प्रतिनिधि इसमें शामिल होंगे। और देखो अब अपन इससे रिलेटेड अन्य सम्मेलन देख लेते हैं। जब सम्मेलन का यहाँ पर नाम आया है तो सम्मेलन और भी देख लेते हैं। मत्स्य किसान दिवस सम्मेलन 2023 महाबलीपुर में आयोजित हुआ। सेमिकॉन इंडिया 2023 गांधीनगर में, विश्व कॉफी सम्मेलन है वो बेंगलुरु में आयोजित हुआ। अंतर्राष्ट्रीय एरोस्पेस सम्मेलन 2023 ग्वालियर में और राष्ट्रीय युवा सम्मेलन 2024 नासिक में हुआ। अब नेक्स्ट क्वेश्चन अपन देखते हैं। हाल ही में राव इंद्रजीत सिंह ने कौन सा मोबाइल ऐप लॉन्च किया है? मोबाइल ऐप लॉन्च किया है किसने? राव इंद्रजीत सिंह ने। तो उस मोबाइल ऐप का आपको नाम बताना है। ऑप्शन ए है पाट मित्रो ऐप, फ्लड वॉच ऐप या मेरा युवा भारत ऐप या एम्पली लेट्स ई साक्षी ऐप। तो करेक्ट आंसर है वो इसका क्या होगा? अगर अपन देखो अब अलग अलग ऑप्शंस के बारे में देख लेते हैं। अपन बात करते हैं पाट मित्रो ऐप के बारे में। तो ये किसके द्वारा प्रारंभ किया गया? तो ये कपड़ा मंत्रालय के द्वारा शुरू किया गया है। नेक्स्ट अपन देखते हैं फ्लड वॉच ऐप। ये फ्लड वॉच ऐप है वो केंद्रीय जल आयोग के द्वारा प्रारंभ किया गया, केंद्रीय जल आयोग, ठीक है। और नेक्स्ट अपन बात कर लेते हैं मेरा युवा भारत ऐप। तो मेरा युवा भारत ऐप, इससे आपको पता लग रहा है मोदी जी के द्वारा प्रारंभ किया गया है, तो नरेंद्र मोदी, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर आपका क्या हो जाएगा? एम्पलीलेट एमपी लेट्स ई साक्षी ऐप है वो लॉन्च किया गया है किसके द्वारा? राव इंद्रजीत सिंह के द्वारा। चलो तो अब अपन इसके बारे में देख लेते हैं। देखो राव इंद्रजीत सिंह है वो केंद्रीय सांख्यिकी और कार्यक्रम क्रियान्वयन मंत्रालय के राज्य मंत्री हैं, राज्य मंत्री है, ठीक है। और इन्होंने एमपी लेट्स ई साक्षी ऐप को लॉन्च किया है। और इस ऐप से क्या हुआ, सांसद परियोजनाओं को प्रस्ताव, ट्रैक और निगरानी कर सकेंगे। इसका उद्देश्य है इस ऐप का कि इसके माध्यम से क्या कार्य हो सकता है कि संसद में जितनी भी परियोजनाएं बनाई जाएगी उसका जो प्रस्ताव होगा और ट्रैक हो और जो निगरानी है उससे रिलेटेड जितने भी मामले होंगे वो सारे क्या इसके माध्यम से ये इसका उद्देश्य रखा गया है। और यह सांसद और संबंधित अधिकारियों के बीच संचार को सुव्यवस्थित करेगा। अब देखो पोर्टल का नाम या ऐप का नाम आया तो अन्य पोर्टल और ऐप भी अपन देख लेते हैं। पाट मित्रों है वो कपड़ा मंत्रालय के द्वारा लॉन्च किया गया है और मेरा युवा भारत नरेंद्र मोदी जी के द्वारा, फ्लड वॉच ऐप केंद्रीय जल आयोग के द्वारा और नेक्स्ट है ग्राम मंत्र एप्लीकेशन पंचायती राज मंत्रालय के द्वारा। देखो याद करने का तरीका, ग्राम मंत्र तो ग्राम से पंचायत तो पंचायती राज मंत्रालय के द्वारा और तुअर दाल खरीद पोर्टल अमित शाह के द्वारा किया गया है। ठीक है, सभी को समझ में आ गया। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलें। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। भारत में सार्वजनिक क्षेत्र उपक्रम की सबसे मूल्यवान कंपनी है वो कौन सी बनी है? अगर मूल्यवान कंपनी की बात करें, बेल, एलआईसी, हाल और ओएनजीसी। करेक्ट आंसर है वो आपका क्या होगा? तो करेक्ट आंसर आपका बेल हो जाएगा। ठीक है, ऑप्शन ए है वो करेक्ट हो जाएगा। चलो अब इसके बारे में पढ़ लेते हैं। यह है वो बेल कंपनी, एक सेकेंड, ठीक है, एलआईसी भारतीय जीवन बीमा निगम का बाजार पूंजीकरण मूल्य भारतीय स्टेट बैंक से ज्यादा हो गया है। ठीक है, और एलआईसी का जो मार्केट कैप है वो 5.8 लाख करोड़ रुपए पार कर गया है। और देखो एलआई का जो वित्तीय वर्ष है 2023-24, इसके छह माह में अच्छा प्रदर्शन रहा है। ठीक है, तो ये तो इनके रीजन थे। अब अपन भारतीय जीवन बीमा के बारे में भी देख लेते हैं। भारतीय जीवन बीमा निगम, इसके पूरा नाम की अगर बात की जाए, life insurance corporation of India इसका फुल नाम है एलआईसी का। और एक सेकेंड, मैंने आपको यहाँ गलत बता दिया क्या? बेल नहीं होगा, एलआईसी होगा, बेल नहीं होगा, एलआईसी आपका ऑप्शन बी है वो करेक्ट होगा, एलआईसी। ठीक है, तो एलआईसी के बारे में सारा बता दिया है आपको कि एलआईसी का जो वित्त वर्ष है 2023-24 से वो छह माह में अच्छा प्रदर्शन कर रहा है, तो इसलिए एलआईसी है वो टॉप पे आ रहा है। और अब देखो भारतीय जीवन बीमा के बारे में देख लेते हैं। एलआईसी की फुल फॉर्म क्या है? भारतीय जीवन बीमा। और पूरा नाम अगर इंग्लिश में देखें तो life insurance corporation of India इसकी फुल फॉर्म है। और नेक्स्ट अपन देखते हैं इसका मुख्यालय। मुख्यालय कहाँ है? मुंबई में है। और देखो अध्यक्ष की बात की जाए तो सिद्धार्थ मोहंती है। और अगर स्थापना की अपन बात करें तो 1 सितंबर 1956 में इसकी स्थापना की गई। और यह भारत की सबसे बड़ी जीवन बीमा कंपनी है और यह देश की सबसे बड़ी निवेशक कंपनी भी है। और नेक्स्ट अपन देखते हैं कि एम एस ए डी ग्लोबल रैंकिंग रिपोर्ट में एलआईसी को चौथे स्थान पर रखा गया, यानी इसको स्थान की बात करें कौन सा स्थान दिया गया, फोर्थ स्थान है वो इसको दिया गया है। नेक्स्ट अपन देखते हैं हाल ही में वीरा राणा किस राज्य की मुख्य सचिव बनी है? कौन? वीरा राणा, ठीक है। कौन से राज्य की इसको मुख्य सचिव बनाया गया है इनको? मध्य प्रदेश, राजस्थान, गुजरात और तेलंगाना। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? मध्य प्रदेश, ठीक है। मध्य प्रदेश के इनको मुख्य सचिव है वो बनाया गया है। अब चलो वीरा राणा के बारे में देख लेते हैं, ये आईएएस अधिकारी भी है, ठीक है। वीरा राणा को मध्य प्रदेश राज्य की मुख्य सचिव के पद पे नियुक्त किया गया है। और इसके साथ ही एक चीज और भी ध्यान रखना कि मध्य प्रदेश की पहली मुख्य सचिव थी कौन? आईपीएस ऑफिसर निर्मल बच, ठीक है। ये चीज भी आप साथ में ध्यान रखना, ये 1960 बैच की आईएएस अधिकारी है निर्मल बच, ठीक है। और देखो यह अब बात करते हैं अपन वीरा के बारे में कि वीरा है ये मध्य प्रदेश की दूसरी महिला मुख्य सचिव बनी है, पहली निर्मल बच है, दूसरी कौन है? ये वीरा राणा। और अब तक ये मुख्य सचिव का अतिरिक्त प्रभार संभाल रही थी, ठीक है। और अभी देखो क्या हुआ है, 1988 बैच की ये आईएएस अधिकारी भी है, अभी इनको महिला सचिव के रूप में नियुक्त किया, मुख्य सचिव के रूप में नियुक्त किया गया है। और ये दूसरी महिला बनी है, कौन? दूसरी मुख्य सचिव बनी है। और ये क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है कि दूसरी मुख्य सचिव है वो कौन बनी है, तो वो बनी है वीरा राणा। और अगर पहली पूछ ली जाए तो निर्मला बच है, ठीक है, बुच है शायद ही। अब देखो न्यू अपॉइंटमेंट्स अपन देख लेते हैं करंट अफेयर्स से रिलेटेड। नीना सिंह के बारे में अपन बात करें तो सी I S F की महानिदेशक है और शीलवर्धन सिंह है वो यूपीएस के नए सदस्य बने हैं। और सेंथिल पांड्यन सिंह है वो विश्व व्यापार संगठन में भारत के स्थायी प्रतिनिधि है। और जीवन संजीव खन्ना है वो नालसा के कार्यकारी अध्यक्ष है। करण अंडानी है अंडानी पार्ट्स के नए एमडी बने हैं। और गीतिका मेहता निविया इंडिया की एमडी बनी है। ये सारी जो अपॉइंटमेंट है ये ध्यान रखना। और अरविंद पनगड़िया के बारे में देखें तो सोलहवें वित्त आयोग के चेयरमैन बने हैं, इनके बारे में विशेष ध्यान रखना। और प्रमोद अग्रवाल की बात करें तो बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज के अध्यक्ष हैं। और इंद्रमणि पांडे की बात करें तो बिस्मटेक के नए महासचिव बने हैं, विकासशील एशियाई डेवलपमेंट बैंक के कार्यकारी अध्यक्ष हैं। और नेक्स्ट बात करते हैं जी राम मोहन राय की, तो सेबी के नए एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर हैं। अरुणा नायर है वो रेलवे बोर्ड की सचिव बनी है। नेक्स्ट अपन देखते हैं रघुराम अय्यर जो भारतीय ओलंपिक संघ के सीईओ बने हैं। और रितेश पाई है वो फोन पे के अंतर्राष्ट्रीय भुगतान प्रभाग के सीईओ है। और वीरा राणा है जिनकी अभी नियुक्ति हुई है, मध्य प्रदेश की मुख्य सचिव है वो बनी है।
देखो ये सारी चीज़ें जो आपको है ना अपॉइंटमेंट वाली डेली रिवीजन करवाई जाती है, मतलब डेली किसी का भी अगर अपॉइंटमेंट होता है, कोई भी नियुक्त होता है, तो अपन क्या करते हैं, जो पीछे के जितने भी जो अपॉइंटमेंट हुए हैं वो सारे अपन आगे रिवीजन में कर लेते हैं, जिससे अपन को पीछे वाली चीज़ें भूलते नहीं, ध्यान में रहती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि दिल्ली सरकार द्वारा हाल ही में कौन से वाहनों को चलाने पर प्रतिबंध लगाया गया है। यानी दिल्ली में सबसे ज़्यादा प्रदूषण है वो फैल रहा है, तो देखो बताओ कौन सा वाहन है जिनको चलाने के लिए बंद किया गया है। तो B S four diesel, B S three petrol, उपरोक्त दोनों या इनमें से कोई नहीं। तो देखो बात करें तो इन दोनों को ही, ये फोर व्हीलर है, ठीक है, ऐसे मत सोचना टू व्हीलर तो चल सकते हैं, पर ये फोर व्हीलर में जो बी एस फोर डीजल वाले आते हैं, बी एस थ्री पेट्रोल वाले आते हैं, इनको बंद किया गया, यानी इस पर प्रतिबंध लगाया गया है। अब देखो इस फोटो के माध्यम से आपको समझ में आ रहा होगा कितनी भीड़ होती है यहाँ, कितना प्रदूषण फैलता है, यानी कि जगह नहीं है यहाँ पर पैर टिकाने की भी, इतना भयंकर भीड़ होती है कि लगभग मान लो कि आपको कितना कुछ मीटर तक ही जाना है तब भी मेरे हिसाब से आपको टाइम लग जाता है, इसमें थोड़ी सी दूर जाने में भी आधा एक घंटा तो आराम से लगता है, ठीक है। तो सबसे ज़्यादा प्रदूषण है और दिल्ली सरकार के द्वारा प्रतिबंध चार पहिया वाहन पे लगाया गया है, जो आपको बी एस थ्री और बी एस फोर बताया है, ठीक है। देखो बी एस फोर तो डीजल है और बी एस थ्री पेट्रोल, इन दो वाहनों पर प्रतिबंध लगाया गया है ताकि थोड़ी संख्या कम हो। और दिल्ली सरकार द्वारा प्रदूषण पर अंकुश लगाने के लिए क्षेत्र में किसी भी गैर जरूरी निर्माण कार्य को भी रोका गया है, यानी कि कोई भी अगर गैर जरूरी निर्माण यानी जरूरत नहीं है अभी उस निर्माण कार्य की, तो उसको भी क्या कर दिया गया, रोक दिया गया है कुछ टाइम के लिए। और कारण की अगर अपन बात करें क्या कारण रहा होगा इसका, तो वायु गुणवत्ता प्रबंध आयोग ने प्रतिकूल जलवायु परिस्थितियों और स्थानीय प्रदूषण स्रोतों के कारण दिल्ली में ए क्यू आई वृद्धि के कारण है ये डिसीजन लिया है, ठीक है। इस वृद्धि के कारण A Q I air pollution मतलब पॉल्यूशन बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है, इसके लिए इस दिल्ली सरकार ने क्या ये कदम उठाया है। दिल्ली को भारत का सबसे प्रदूषित शहर भी बताया गया है, तो ये तो दिख ही रहा है कि सबसे प्रदूषित होगा ये। नेक्स्ट अपन देखते हैं हाल ही में तमिलनाडु में कौन सा महोत्सव है वो प्रारंभ किया गया है। तो आपका ऑप्शन है जल्लीकट्टू महोत्सव, काला घोड़ा महोत्सव, कंबाला भैंस प्रतियोगिता या अंतर्राष्ट्रीय पर्पल महोत्सव। करेक्ट आंसर है वो आपका क्या हो जाएगा। अब देखो अपन ऑप्शंस के बारे में देख लेते हैं, ऑप्शंस देखते हैं। अपन बात करें अंतर्राष्ट्रीय पर्पल महोत्सव की, तो ये कहाँ, गोवा में आयोजित हुआ। पर्पल है ये गोवा में आयोजित हुआ। और अंतर्राष्ट्रीय ऊंट महोत्सव है वो कहाँ पर आयोजित हुआ, वो बीकानेर राजस्थान में आयोजित हुआ। कंबाला भैंस प्रतियोगिता की अपन बात कर लेते हैं कि ये कंबाला जो भैंस प्रतियोगिता है ये कहाँ पर, तो कंबाला से कैसे याद रखो, कर्नाटक। कंबाला भैंस प्रतियोगिता कर्नाटक में।
और काला घोड़ा महोत्सव की अगर अपन बात करें कि काला घोड़ा महोत्सव है वो कहाँ, तो देखो काला घोड़ा महोत्सव ये महाराष्ट्र में आयोजित हुआ है। महोत्सव महाराष्ट्र, ये महोत्सव है वो महाराष्ट्र में आयोजित हुआ। तो इसका करेक्ट आंसर आपका ऑप्शन ए हो जाएगा, जल्लीकट्टू महोत्सव। तो जल्लीकट्टू महोत्सव है ये तमिलनाडु में आयोजित हुआ है। देखो आयोजित हो रहा है अभी। तो इसमें क्या होती है, सांड की लड़ाई होती है। ये सांड वाला जो है ये किया जाता है। देखो इसमें बहुत ज़्यादा जान माल का खतरा रहता है, काफ़ी लोगों की मृत्यु भी हो जाती है, घायल भी हो जाते हैं। सरकार ने कुछ समय पहले इस पे प्रतिबंध लगाया था, बट क्या हुआ कि इन लोगों ने, तमिलनाडु के लोगों ने क्या किया कि ये हमारी पहले की परंपरा है तो हम इसको बंद नहीं कर सकते, तो इसलिए इन्होंने प्रदर्शन वगैरह करके फिर से सरकार को है वो मना लिया। तो देखो महोत्सव या प्रतियोगिता की बात करें तो जल्लीकट्टू है, और स्थान की बात करें तो मदुरै जिले में होता है, तमिलनाडु का जिला है। और जल्लीकट्टू सांडों को वश में करने वाला एक खेल है, यानी एक तरीके से खेल प्रतियोगिता है ये। और यह खेल 2000 वर्ष पुराना है, ठीक है। तो इसलिए ये क्या कर, नहीं करना चाहते कि जो ये आपकी सांड का ये खेल वगैरह जल्लीकट्टू महोत्सव है तो ये लोग बंद नहीं करवाना चाहते, ठीक है। और पोंगल फसल उत्सव का मुख्य आकर्षण भी है, ठीक है। पोंगल त्योहार यही तो मनाया जाता है तमिलनाडु में। तो अपने तो यहाँ मकर संक्रांति मनाई जाती है और इनके क्या मनाया जाता है, पोंगल है मनाया जाता है। वैसे अंतर्राष्ट्रीय जो पतंगबाजी महोत्सव है वो कहाँ आयोजित होता है बताइए अगर आपको आता है तो। अंतर्राष्ट्रीय पतंग महोत्सव अगर अपन इसकी बात करें ये कहाँ आयोजित होता है तो ये गुजरात में आयोजित होता है और ये सात दिवसीय कार्यक्रम है गुजरात में, ठीक है। सात दिवसीय कार्यक्रम है जो सात तारीख से स्टार्ट होकर चौदह जनवरी तक ये चलता है, ठीक है। अलग-अलग शहरों में आयोजित होता है। अब देखो पोंगल के बारे में अपन पढ़ रहे थे कि पोंगल कब आता है, ये पोंगल जनवरी के दूसरे सप्ताह में आयोजित होता है, ठीक है। और तमिलनाडु है, तमिलनाडु का नाम आया, तमिलनाडु के बारे में पढ़ लेते हैं। यह है तमिलनाडु, देखो इसमें सारी चीजें शो की गई है और नृत्य भी शो किया गया है, नीलगिरी थार, एलिफेंट, ये सब चीजें हैं तमिलनाडु में क्या क्या प्रसिद्ध है, कौन सा अभ्यारण्य कहाँ है, सब चीजें हैं वो इसमें शो की गई है, ठीक है। चलो तो अब अपन राजधानी देख लेते हैं। राजधानी इनकी है चेन्नई। चेन्नई एक्सप्रेस शायद मूवी देखी हुई होगी, तो चेन्नई है इसकी राजधानी है। अगर राज्यपाल की बात करें तो आर एन रवि है। और अब हम मुख्यमंत्री की बात कर लेते हैं एम के स्टालिन जो डी एम के है, ठीक है। और स्थापना की बात करें तो 26 जनवरी 1950 में इसकी स्थापना की गई।
और देश का ये कौन सा राज्य है? दसवां राज्य है। और भाषा की बात की जाए तो तमिलनाडु है, तो तमिल भाषा इसकी होगी। ठीक है, सभी को समझ में आ गया। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हाल ही में चित्रा बनर्जी दिव्या करुणी द्वारा लिखित कौन से पुस्तक का अभी विमोचन किया गया है? तो देखो पुस्तक का नाम अगर देखें तो Gandhi a life in three chapters, या फिर राम मंदिर राष्ट्र मंदिर एक सांझी विरासत, या फिर है an uncommon love the early life of Sudha and Narayan Murthy, या फिर है संस्कृति के आयाम। तो देखो इनमें से करेक्ट आंसर क्या होगा? करेक्ट आंसर बताने से पहले मैं आपको ऑप्शन डिस्कस, अपन ऑप्शन है वो डिस्कस कर लेते हैं। Gandhi a life in three chapters की अगर अपन बात करें तो ये किन के द्वारा पुस्तक लिखी गई है? अभी हाल ही में चर्चा में आई है एम जे अकबर के द्वारा। एक दो दिनों पहले ही मैं इसका वीडियो लेके आई थी, ठीक है, अपने करंट में क्वेश्चन आया था। और राम मंदिर राष्ट्र मंदिर एक सांझी विरासत ये किन के द्वारा लिखी गई है? तो ये लिखी गई है प्रोफेसर गीता सिंह है और आरिफ खान भारती, ठीक है, इनके द्वारा ये पुस्तक है वो लिखी गई है आरिफ खान भारती के द्वारा। और बात करते हैं संस्कृति के आयाम की, कि संस्कृति के आयाम है ये पुस्तक किनके द्वारा लिखी गई है? ये मनोरमा मिश्रा के द्वारा लिखी गई है। ठीक है, तो इसका करेक्ट आंसर आपका क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी है इसका करेक्ट हो जाएगा, an uncommon love the early life of Sudha and Narayan Murthy. ये पुस्तक का पूरा नाम है। वैसे पुस्तक का नाम तो है एन अनकॉमन लव, ठीक है, ये पूरा पुस्तक का नाम आपको बता दिया गया है। और ये तीनों पुस्तकें, चारों पुस्तकें जो मैंने आपको ऑप्शंस में बताई है, तीनों चारों इंपॉर्टेंट है, ध्यान में रखना, ठीक है। ये पुस्तक है वो देखो, अब अपन इसके बारे में देखते हैं। पुस्तक का नाम है एन अनकॉमन लव। अगर पूरे नाम की अपन बात करें तो पूरा नाम है an uncommon love the early life of Sudha and Narayan Murthy. लेखक कौन है? चित्रा बनर्जी, जो दिव्या करुणी है, ठीक है, चित्रा बनर्जी और दिव्या करुणी, ठीक है। और यह पुस्तक भारत के सबसे सम्मानित जोड़ों में से एक सुधा व नारायण मूर्ति के जीवन का एक अंतरंग दृश्य प्रस्तुत करती है। यानी इनके जीवन के बारे में बताया गया है, सुधा और नारायण मूर्ति जी के बारे में इस पुस्तक में चित्रित किया गया है। और अब अपन अन्य पुस्तक भी देख लेते हैं, कौन सी कौन सी पुस्तक है जो हाल ही में लिखी गई है। Zeba an accidental super hero, देखो ये पुस्तक सबसे इम्पोर्टेंट है, ये एग्जाम में आपसे पूछी जाती है। तो हुमा कुरैशी है वो इसके मतलब लेखक है, जेबा एन एक्सीडेंटल सुपर हीरो के। और वेलकम टू पैराडाइज है वो ट्विंकल खन्ना है, और ब्रेकिंग द मोल्ड है वो रघुराम राजन है, और ये पूर्व गवर्नर आरबीआई है। और दो पलकों की छांव में डॉक्टर हेमा जोशी के द्वारा लिखी गई है। और संस्कृति के आयाम मनोरमा मिश्रा के द्वारा, Gandhi a life in three chapters M J K Akbar के द्वारा, ठीक है। तो इन पुस्तकों का भी आप ध्यान रखना। चलो अब अपन नेक्स्ट अपनी क्लास यहीं तक करते हैं, मिलते हैं अपन नेक्स्ट क्लास में। सभी को क्लास कैसी लगी? आई होप सभी को अच्छी लगी है, तो क्लास को लाइक कर देना, इसको शेयर कर देना, और भी इससे आपको जानकारी मिली है। और साथ साथ में देखो याद रखना, अपन लोग साथ साथ में है वो स्टैटिक भी क्लियर करते हुए चल रहे हैं, यानी कि ये जो अपने जो पार्ट्स थे ना साथ में, जैसे मान लो गुजरात का नाम आया तो अपन गुजरात के बारे में पढ़ रहे हैं, साथ साथ में स्टैटिक भी आपका क्लियर हो रहा है। अब चलो आपको थोड़ा सा कुछ और भी बता देती हूँ कि आपको अपनी फाइल दिखा देते हैं कि अपनी जो ये फाइल है किस तरीके से है आपके लिए रेडी की गई है कि आपको कुछ भी प्रॉब्लम ना हो, ठीक है, आपको बिल्कुल भी प्रॉब्लम ना हो, इसके लिए आपके लिए बढ़िया सी फाइल तैयार की गई है। आप नोट्स वगैरह मत बनाओ, इस फाइल को आराम से आप पढ़ सकते हो, ठीक है। देखो जैसे मैंने आपको बताया था उसी तरीके की अपनी फाइल है, साथ में डायग्राम भी समझाए गए हैं जिससे आपको ऐसे ना लगे, डायग्राम जरूर याद रह जाते हैं तो किस क्वेश्चन अपने डायग्राम के माध्यम से ही सोल्व हो जाते हैं, तो साथ साथ में आपके लिए ये सुविधा भी की गई है, ठीक है। तो फाइल एकदम अच्छी है, आप पढ़ सकते हो, अपना टेलीग्राम चैनल है उस पर आपको मिल जाएगी एकदम आराम से। डेली की फाइल अपनी वहीं मिलती है। तो टेलीग्राम चैनल अपना कौन सा है? GD Campus है, ठीक है, GD Campus अपना टेलीग्राम चैनल है। और अगर इंस्टाग्राम चैनल की अपन बात करें तो GURUKUL ACADEMY है, और फेसबुक चैनल है GURUKUL CHURU है, और यूट्यूब चैनल अपना GD Campus है, ठीक है। और अपना अगर बात करें कौन सा, अपने चैनल की, अपने ऐप की बात कर लेती है। अपना ऐप है GURUKULDham app, GURUKULDham app, ठीक है। यहाँ पर आपको काफ़ी सुविधाएं मिलेगी, सब फ्री होगी करंट से रिलेटेड, किसमें आपको डेली के क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए मिलेंगे और वो भी फ्री होंगे। और पीडीएफ है जो आपको पैनल की पीडीएफ भी फ्री मिलेगी। और जो, जो मैंने अभी आपको जो आपको पैनल फाइल दिखाई थी, मतलब अपन जो भी सॉल्व कर रहे थे वो पैनल फाइल फ्री, और उसके साथ ही मैंने अभी आपको जो फाइल दिखाई थी अपनी जो टेलीग्राम वाली, तो वो भी आपको फ्री मिलेगी। यानी सब कुछ मैटर एकदम अच्छा मिलेगा। तो अगर आप चैनल अपना देखना चाहते हो तो चैनल है, इसको चैनल वो रहा, और ये अपना ऐप है, इसको इंस्टॉल कर लेना और आपका कुछ नहीं जाने वाला, थोड़ा सा नेट खत्म होगा बस, वो नेट है, आप ऐसी वीडियो देखने में ख़राब कर देते हो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो मिलते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट क्लास में, सभी को धन्यवाद, सभी को धन्यवाद।